सावन का पहला दिन है और प्रशासन ने भी तैयारिया शुरू कर दी हैं ऐसे में हम गाज़बाद के दुदेशनात मंदिर में खड़े हैं और महतने नारायन गिरी जी इस वक्त हमारे साथ मौझूद हैं बात करेंगे कि मंदिर समित्ती दुआरा क्या-क्या तैयारियां काव पुरा मिनावा भूगवान शिव का अपासना का है तो इसमें विसेश रूप से अपना कावडियों का मिला भी रहे है रात में बहुत से लोग जो है कावडिया जो है आपका गंगोत्री के लिए जो निकल चुके हैं वो कावड लेके आएंगे ये दो साल दो करोना था तो कावड मिला हुआ नहीं है इस बार विशेश रूप से कावडियों का अच्छा प्रवंद व्यवस्ता करने के लिए परसासन वगरा एक बीने से पूरा संपरक्त में है हमारा भी करेकरता लगे हुए है तो यह अपना जो 14 का जल है जो सिवरात्री है साउन की सिवरात्री उसक कावड यात्रा नहीं हो पा रही थी इस बार कोविड जो है पूरी तरह से खुला हुआ है तो कितने भक्तों का आने का आस्वासन लगा जा रहा है इस बार विशेश रूप से 6-7 लाग जो है हमें साथ 3-4 लाग आते थे इस बार डबल आने का संभावना है तो जदर संक्य इसे भी आएंगे और रिद्वार से भी एक इस तरह से कावडिया सब लोग लेने से ले जाएंगे तो काविशन के वे लोग आने वाले जी तो प्रसासन की तरफ से क्या मदफ मिल रही है किस तरफ करीके सी तैयारी है उससे संतुष है मंदिर समीती हम लोग महाराज जी को प्रसासन हमेशा से करीब 15 दिन से हम लोग के संपरक में है और पुरा जो सड़क रोड लाइट बिजली होगरा है सारे चीज जो है यहां पर जो काम जो बहुत तेजी से चल रहा है और पुरा हम लोग संतुष तो यह थे प्राचीन मंदिर दुदशनात मंदिर के मेहंद न लोगों की भक्तों की बढ़ने के अशंका ज्यादा जताई जा रही है मैं जंतन तो टिवी के लिए गाजेबाद से स्व्मिल गौतम